नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Tiwari Academy में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Kaksha 7 के सामाजिक विज्ञान में भूगोल के Adhyay 2 की। भूगोल का Adhyay 2 जिसका शीर्षक है हमारी पृथ्वी के अंदर। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, इस अध्याय में हम ये जानेंगे कि पृथ्वी के अंदरूनी हिस्से कौन-कौन से हैं, है ना, और पृथ्वी किससे मिलकर के बनी है। यहाँ पर हम अलग-अलग प्रकार के विभिन्न खनिजों के बारे में जानेंगे, चट्टानों, पृथ्वी की सतह और वह किन परतों से मिलकर के बनी है, उन परतों के बारे में हमें जानने का मौका मिलेगा। ठीक है ना। तो चलिए शुरू करते हैं। अब आप देखिए कि आप शीर्षक देख रहे हैं हमारी पृथ्वी के अंदर। दोस्तों, हम जानते हैं कि हमारी जो पृथ्वी है यह एक गतिशील ग्रह है, है ना। यह सूर्य की परिक्रमा कर रही है और इसके अंदर और बाहर निरंतर सतत परिवर्तन होते रहते हैं। ठीक है, यहाँ पर हमसे यह पूछा गया है कि क्या हमने कभी सोचा है कि पृथ्वी के आंतरिक भाग में क्या है, पृथ्वी किन पदार्थों से बनी है, है ना। अक्सर हमारे मन में यह जिज्ञासा जो है जागती है कि जो पृथ्वी है वह किन किन चीज़ों से मिलकर बनी हो सकती है और क्या होगा यदि हम पृथ्वी के भीतर एक गहरा गड्ढा खोदते चले जाएं तो अंदर हमें क्या कुछ मिलेगा, वो कौन-कौन सी चीज़ें, वस्तुएं, पदार्थ हैं जिनसे मिलकर के हमारी पृथ्वी बनी हो सकती है। इन सारी जिज्ञासाओं का जो है समाधान हमारा होने वाला है इस अध्याय के अंदर। इससे पहले कि हम इस शीर्षक को पढ़ें जो कि लिखा हुआ है पृथ्वी का आंतरिक भाग, मैं चाहता हूं कि हम इस पृष्ठ के दाईं ओर जो लिखा हुआ है ना, क्या आप जानते हैं, इसको पढ़ लेते हैं। ठीक है, तो यहां पर यह लिखा हुआ है दोस्तों कि विश्व की सबसे गहरी खान दक्षिण अफ्रीका में स्थित है। ठीक है, और उसकी जो गहराई है वो है लगभग 4 किलोमीटर। दोस्तों, तेल की खोज में इंजीनियर 6 किलोमीटर गहराई तक खोद चुके हैं, है ना। उन्हें लगता है कि भीतर तेल उपलब्ध हो सकता है और इसके लिए वह 6 किलोमीटर भीतर तक के खुदाई कर चुके हैं। ठीक है दोस्तों, पृथ्वी के केंद्र तक पहुंचने के लिए मैं आपको बता दूं कि यह बिल्कुल असंभव है, है ना। पृथ्वी के केंद्र तक पहुंचा नहीं जा सकता है, लेकिन फिर भी अगर पृथ्वी के केंद्र तक पहुंचने की बात की जाए तो हमें समुद्र जो होता है ना दोस्तों, उसकी सतह पर से 6000 किलोमीटर गहराई तक खोदना होगा, तब ये संभव है कि हम जो है पृथ्वी के केंद्र तक पहुंच पाएं। ठीक है ना। मुझे उम्मीद है आपको ये बात समझ में आ रही होगी।
अब हम बात करते हैं पृथ्वी के आंतरिक भाग की। दोस्तों, शुरुआत में हमें यह बताया गया है कि एक प्याज की तरह पृथ्वी भी एक के ऊपर एक संकेंद्री परतों से बनी है। संकेंद्री का अर्थ यह है दोस्तों कि इन सभी परतों का जो केंद्र है वह केवल एक है, है ना, वो है पृथ्वी का केंद्र। ठीक है, आप इस चित्र को देखिए। सबसे पहले आप इस चित्र को देखिए दोस्तों। इस चित्र में आपको दिखाई दे रहा होगा जैसे कि पर्पटी, स्थलमंडल, है ना, मेंटल, क्रोड मेंटल, सीमा, बाह्य क्रोड और आंतरिक क्रोड। ठीक है, मुझे उम्मीद है कि ये अलग-अलग परतों के बारे में जो यहाँ पे सूक्ष्म विवरण दिया हुआ है यह आप समझ पा रहे होंगे इस चित्र को देखकर। आइए अब दोस्तों हम बात करते हैं इस शीर्षक की, पृथ्वी का आंतरिक भाग। दोस्तों, पृथ्वी की सतह, इसमें जो सबसे ऊपर की परत है उसे हम कहते हैं पर्पटी। ठीक है, और यह सबसे पतली परत होती है। महाद्वीपीय संहति में 35 किलोमीटर एवं समुद्री सतह में केवल 5 किलोमीटर तक यह होती है। ठीक है ना। महाद्वीपीय संहति दोस्तों अगर मैं बात करूं तो ये मुख्य रूप से जो है सिलिका, जिसे आप रेत भी कह सकते हैं, और एल्यूमिनिया ऐसे खनिजों से मिलकर के बनी है। इसीलिए दोस्तों इसे सीएल कहा जाता है। सीएल का अर्थ क्या होता है? देखिए, सीएल का अर्थ होता है दोस्तों सी से सिलिका और एल से एल्यूमिना, एल्यूमिना। ठीक है ना। मुझे उम्मीद है आपको ये समझ में आया होगा। दोस्तों, महासागर की पर्पटी मुख्य रूप से सिलिका एवं मैग्नीशियम की बनी है, इसीलिए इसे सीमे, सीमे का अर्थ है दोस्तों सिलिका तथा मैं से मैग्नीशियम, है ना, ये कहा जाता है। चित्र 2.2 देखने के लिए कहा जा रहा है, आप देख सकते हैं। यह जो चित्र आप देख रहे हैं अभी आपकी स्क्रीन पर, यह है चित्र 2.2, महाद्वीपीय पर्पटी एवं महासागरीय पर्पटी। ठीक है, यहाँ पर आप देखेंगे ये जो है यहाँ पे दिखा रहा है महाद्वीपीय पर्पटी है, ये महाद्वीप है, ये है महासागर और ये है महासागरीय पर्पटी। ठीक है, मुझे उम्मीद है कि आप पर्पटी से तात्पर्य समझ पा रहे हैं, है ना। ये एक परत की बात हो रही है। ठीक है, अब हम आगे बढ़ते हैं धीरे धीरे। यहाँ पे लिखा है दोस्तों, इसकी त्रिज्या लगभग 3500 किलोमीटर है। यह मुख्य रूप से निकिल और लोहे की बनी होती है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि निकिल और लोहा ये दोनों ही धातुएं हैं, है ना। और निकिल और लोहे की बने होने की वजह से इन्हें कहा जाता है दोस्तों निफे। निफे मतलब निकिल तथा फेरस। मैं आपको बता दूं कि लोहे को फेरस कहा जाता है, ठीक है। और फेरस कहे जाने की वजह से ही हम, आप विज्ञान में पढ़ेंगे कि हम लोहा यानी आयरन को एफ ई से डिनोट करते हैं, बताते हैं, है ना, सांकेतिक प्रदर्शित करते हैं एफ ई से, ठीक है ना। तो मुझे उम्मीद है आप समझ पा रहे होंगे, इसीलिए क्योंकि उसे फेरस कहा जाता है। तो इसे क्या कहा जाता है? नीफे, है ना। केंद्रीय क्रोड का तापमान और दाब जो है दोस्तों वो काफ़ी उच्च होता है, क्योंकि वह केंद्र में है, तो आप समझ ही सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है, क्या आप जानते हैं पृथ्वी के आयतन का केवल एक प्रतिशत हिस्सा ही पर्पटी है, ठीक है ना। पृथ्वी का जो संपूर्ण आयतन है दोस्तों उसका केवल मात्र एक प्रतिशत हिस्सा जिसे हम पर्पटी कह सकते हैं, ठीक है। चौरासी प्रतिशत जो है वह है मेंटल और पंद्रह प्रतिशत हिस्सा क्रोड कहलाता है, ठीक है। इसको और अच्छे से समझने के लिए आप एक बार इस चित्र को देखिए, ठीक है। अब यहाँ पर ये जो पर्पटी वाला हिस्सा दोस्तों आपको दिखाई दे रहा है ये केवल एक प्रतिशत है, ठीक है ना। और मेंटल वाला जो हिस्सा है ये है चौरासी प्रतिशत, ठीक है। और क्रोड वाला जो हिस्सा है वह है पंद्रह प्रतिशत, ठीक है। मुझे उम्मीद है आपको ये बात समझ में आ गई होगी। अब देखो, पृथ्वी की त्रिज्या 6371 किलोमीटर है। अगर पृथ्वी की हम त्रिज्या की बात करें तो कितनी है? 6371 किलोमीटर। त्रिज्या से तात्पर्य ये हमारी पृथ्वी है, ये उसका केंद्र है, और ये जो त्रिज्या है इसकी बात की जा रही है कि ये जो है 6371 किलोमीटर है, ठीक है। मुझे उम्मीद है आपको ये समझ में आ रहा होगा। अब दोस्तों हम बात करते हैं शैल एवं खनिज की। तो चलिए इसे पढ़ते हैं और समझने का प्रयास करते हैं। दोस्तों पृथ्वी की जो पर्पटी है यह कई प्रकार के शैलों से मिलकर के बनी हुई है, ठीक है। शैल से तात्पर्य आप ऐसा समझिए कि यहाँ पर बड़े-बड़े पत्थरों की बात हो रही है। दोस्तों पृथ्वी की पर्पटी बनाने वाले खनिज पदार्थ के किसी भी प्राकृतिक पिंड को शैल कहते हैं, ठीक है ना। पृथ्वी की पर्पटी जो है दोस्तों यह जिन पत्थरों से मिलकर के बनी है वह खनिज से मिलकर के बने हुए हैं और प्राकृतिक पिंड है ये, तो इन्हें क्या कहा जाता है? शैल कहा जाता है। दोस्तों ये शैल विभिन्न रंग के, अलग-अलग आकार के और अलग-अलग गठन के हो सकते हैं, ठीक है ना। इनके बारे में हम और समझेंगे। दोस्तों अगर मुख्य रूप से हम बात करें तो ये जो शैल होते हैं यह तीन प्रकार के होते हैं, ठीक है। कौन-कौन से? सबसे पहले है आग्नेय शैल, इन्हें इग्नियस रॉक भी कहा जाता है, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है आग्नेय शैल यानी इग्नियस रॉक, ठीक है।
इसके बाद दूसरा प्रकार है अवसादी शैल यानी कि सेडिमेंट्री रॉक, और फिर है कायांतरित शैल यानी कि मेटामॉर्फिक रॉक। ठीक है, मुझे उम्मीद है आपको यह शब्द पढ़ते बन रहे होंगे बड़ी सरलता के साथ में। इससे पहले कि हम आगे बढ़े दोस्तों, हम यह समझ लेते हैं कि इनका अर्थ तात्पर्य क्या है, है ना। एक हल्का सा इंट्रोडक्शन देखिए, यहाँ लिखा है शब्द की उत्पत्ति। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले है इग्नियस। यह दोस्तों एक लैटिन शब्द है इग्निस, इसका अर्थ होता है दोस्तों अग्नि, इसीलिए आग्नेय शैल को इग्नियस रॉक भी कहा जाता है। ठीक है, इसके बाद है सेडिमेंट्री। यह एक लैटिन शब्द है, सेडिमेंटम से बना है, जिसका अर्थ होता है दोस्तों स्थिर। ठीक है, इसीलिए अवसादी शैल को सेडिमेंट्री रॉक कहा जाता है। और फिर है मेटामॉर्फिक, तो यह एक ग्रीक शब्द से मिलकर के बना है। यह ग्रीक शब्द है मेटामॉर्फोस, इसका अर्थ होता है दोस्तों अपने रूप में परिवर्तन करने वाला, इसीलिए यह कायांतरित शैल को मेटामॉर्फिक रॉक कहा जाता है। ठीक है, मुझे उम्मीद है ये सारी बातें आपको बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अब हम शुरुआत करते हैं इस लाइन से, द्रवित मैग्मा। दोस्तों द्रवित मैग्मा ठंडा होकर ठोस हो जाता है, है ना। जब लावा निकलता है, है ना, तो ज्वालामुखी फटता है, तो जो लावा निकलता है दोस्तों उसे हम मैग्मा कह-, कहते हैं। तो ये जो द्रवित मैग्मा होता है यह ठंडा होकर ठोस हो जाता है और इस प्रकार बने शैल को आग्नेय शैल कहते हैं। ठीक है, हमें यह समझ में आ रहा है कि इग्नियस रॉक किसे कहा जाता है, आग्नेय शैल, है ना। तो वह जो ज्वालामुखी से निकलने वाला मैग्मा है, जब वो ठंडा होकर के ठोस बन जाता है तो वो बदल जाता है आग्नेय शैल में। ठीक है, और इसे हम प्राथमिक शैल भी कहते हैं। ऐसा प्रश्न पूछा जा सकता है कि बताइए प्राथमिक शैल किसे कहा जाता है, तो आपको आग्नेय शैल के बारे में बताना है। दोस्तों यह आग्नेय शैल दो प्रकार के होते हैं, एक है अंतर्भेदी शैल और एक है बहिर्भेदी शैल। ठीक है दोस्तों, ज्वालामुखी से निकलने वाला लावा, क्या आप इसकी कल्पना कर सकते हैं? वास्तव में आग की तरह लाल द्रवित मैग्मा ही लावा कहलाता है, जो पृथ्वी के भीतर से दोस्तों यानी कि आंतरिक भाग से निकल करके सतह पर आ जाता है। और जब द्रवित लावा पृथ्वी की सतह पर आता है तो यह तेजी से ठंडा होकर के ठोस बन जाता है। दोस्तों पर्पटी पर इस प्रकार से बने शैल को बहिर्भेदी आग्नेय शैल कहते हैं। आप समझ रहे हैं ना, हमने अभी जाना कि आग्नेय शैल क्या है और हमने हल्का सा यह पढ़ा कि आग्नेय शैल के भी दो प्रकार हैं, एक है अंतर्भेदी शैल और एक है बहिर्भेदी शैल। तो सबसे पहले हमें जानने का मौका मिल रहा है बहिर्भेदी शैल के विषय में। तो बहिर्भेदी आग्नेय शैल किसे कहते हैं?
ज्वालामुखी के फटने के बाद उससे निकलने वाला लावा यानी कि मैग्मा जब ठंडा हो जाता है तो बहुत जल्दी वह आग्नेय शैल में परिवर्तित हो जाता है। इसे ही बहिर्भेदी आग्नेय शैल कहा जाता है। आइए अब जानते हैं कि अंतर्भेदी आग्नेय शैल किसे कहते हैं। ठीक है, इसके पहले यहाँ पे दिया हुआ है कि ये जो बहिर्भेदी आग्नेय शैल है, इनकी संरचना दोस्तों बहुत महीन दानों वाली होती है। उदाहरण के लिए यहाँ पे दिया है बेसाल्ट। ठीक है, इसके बाद ये कहा गया है दक्कन पठार बेसाल्ट शैलों से ही बना हुआ है। दोस्तों, द्रवित मैग्मा कभी-कभी भूपर्पटी के अंदर गहराई में भी ठंडा हो जाता है, है ना। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि वह बाहर निकले। कई बार ऐसा होता है दोस्तों कि वह भूपर्पटी के अंदर ही क्या होता है, ठंडा हो जाता है गहराई में। और इस प्रकार जो ठोस शैल बनते हैं, ठोस आग्नेय शैल बनते हैं, इन्हें कहा जाता है दोस्तों अंतर्भेदी आग्नेय शैल। तो मुझे उम्मीद है कि बहिर्भेदी आग्नेय शैल किसे कहते हैं और अंतर्भेदी आग्नेय शैल किसे कहते हैं, यह आप समझ गए होंगे। ठीक है दोस्तों, इसके बाद कहा गया है कि धीरे धीरे ठंडा होने के कारण ये बड़े दानों का रूप ले लेते हैं। ग्रेनाइट ऐसे ही शैल का एक उदाहरण है। ठीक है दोस्तों, मसालों तथा दानों का चूर्ण बनाने के लिए जिन अपघर्षण पत्थरों का उपयोग किया जाता है वह बने होते हैं दोस्तों ग्रेनाइट के। मुझे उम्मीद है कि अब ग्रेनाइट का अर्थ भी आपको समझ में आ चुका होगा। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, हम पढ़ते हैं एक शब्दावली के विषय में जो दिया हुआ है जीवाश्म के बारे में। दोस्तों, शैलों की परतों में दबे मृत पौधे एवं जंतुओं के अवशेषों को जीवाश्म कहते हैं। ठीक है ना, मुझे उम्मीद है आप समझ गए होंगे कि जीवाश्म क्या होते हैं। शैलों की परतों में कुछ मृत पौधे दबे हुए होते हैं और जंतु, इनके जो अवशेष हैं इन्हें कहा जाता है जीवाश्म। ठीक है, मुझे उम्मीद है आप समझ गए। आगे बढ़ते हैं। शैल जो है दोस्तों वह लुढ़क कर, चटक कर या एक दूसरे से टकरा करके छोटे छोटे टुकड़ों में टूट जाया करती है और इन छोटे छोटे कणों को अवसाद कहते हैं। ठीक है, ये जो अवसाद है दोस्तों, ये हवा, जल आदि के द्वारा एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचाकर जमा कर दिए जाते हैं और ये अदृढ़ अवसाद दबकर और कठोर होकर शैल की परत बनाते हैं। दोस्तों, इस प्रकार की शैलों को अवसादी शैल कहते हैं। दोस्तों, मैं आपको बताऊं कि जब किसी पत्थर का निर्माण होता है ना, जब कोई पत्थर बन जाता है तो क्या होता है कि बहुत ज़्यादा अधिक तापमान के कारण उस पत्थर में जो है ना विस्तार होता है जब उस पर धूप पड़ती है, है ना। और जब रात को ठंड अधिक होती है, ऐसे इलाके जहाँ पे एक्सट्रीम टेम्परेचर होता है, है ना, अधिक गर्मी अधिक ठंड पड़ती है, तो ठंड की वजह से उसमें संकुचन होता है। तो इस विस्तार और संकुचन की प्रक्रिया के मध्य से गुजरते हुए पत्थरों में दरारें पड़ जाती हैं और जब बारिश होती है तो भरा जाता है इन दरारों में पानी, जो कि वापस से उस पत्थर की दरारों को भरने नहीं देता। और ऐसे में धीरे धीरे करके ये पत्थर, ये शैल जो हैं छोटे छोटे टुकड़ों में टूट जाया करते हैं, पानी इनके बीच से बह जाता है कई बार, और ये सब चीज़ें, हवा, पानी, ये सब चीज़ें इन्हें बहाकर अपने साथ ले जाती हैं अपने एक अंत तक के। और इसी प्रकार से निर्माण होता है किसका, शैल की एक परत का। और इस प्रकार की शैलों को अवसादी शैल कहते हैं। मुझे उम्मीद है कि अवसादी अवसादी शैल किसे कहते हैं आप समझ गए होंगे, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। उदाहरण के लिए बलुआ पत्थर रेत के दानों से बनता है। इन शैलों में पौधों, जानवरों और अन्य जो सूक्ष्म छोटे छोटे जीवाणु होते हैं ना, जो कभी इन शैलों पर रहे हैं, उनके जीवाश्म भी इनमें हो सकते हैं। आगे कहा गया है दोस्तों कि आग्नेय एवं अवसादी शैल उच्च ताप एवं दाब के कारण कायांतरित शैलों में परिवर्तित हो सकती है। उदाहरण के लिए चिकनी मिट्टी स्लेट में एवं चूना पत्थर संगमरमर में परिवर्तित हो जाती है, ठीक है ना। यहाँ पे उदाहरण के रूप में क्या बताया गया है, यह बताया गया है कि चिकनी मिट्टी स्लेट में और चूना पत्थर संगमरमर में परिवर्तित हो जाता है। मुझे उम्मीद है आप समझ रहे होंगे। देखिए चित्र दिया हुआ है पृष्ठ के बाईं ओर, यह है कायांतरित शैल में परिवर्तित अवसादी शैल के विषय में, ठीक है ना। दोस्तों शैल हमारे लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी है, है ना। कठोर शैलों का उपयोग सड़क, घर और इमारत बनाने के लिए किया जाता है। और दोस्तों पत्थरों का उपयोग कई प्रकार के छोटे-छोटे खेलों में भी तो हम करते हैं ना। उदाहरण के लिए सात पत्थर जिसे पिट्ठू कहा जाता है, है ना, चिबिड्डी जिसे स्टापू या फिर किटकिट कहा जाता है, पांच पत्थर, गिट्टी, ये सब खेल है, है ना। मुझे उम्मीद है कि इनमें से कुछ खेल के नाम आप उनसे परिचित होंगे। दोस्तों अपने दादा दादी, माता पिता, पड़ोसियों आदि से पूछ पूछ कर कुछ अन्य खेलों की जानकारी प्राप्त करने के लिए भी हमसे कहा जा रहा है। देखो दोस्तों, यहाँ पर है लाल किले का एक चित्र और ताजमहल का चित्र। मैं आपको बता दूं कि यह जो लाल किला है यह लाल बलुआ पत्थर से मिलकर के बना हुआ है। देख रहे हैं, लाल दिख भी रहा है, इसलिए इसे लाल किला कहा जाता है। और ताजमहल दोस्तों बना हुआ है सफ़ेद संगमरमर से, ठीक है ना। मुझे उम्मीद है कि आपको ये बात समझ में आ गई होगी। अब आगे बढ़ते हैं और बढ़ते हुए जानते हैं कि हमें ये जानकर आश्चर्य होगा कि किन्हीं निश्चित दशाओं में एक प्रकार की शैल चक्रीय तरीके से एक दूसरे में परिवर्तित हो जाते हैं। दोस्तों एक शैल से दूसरे शैल में परिवर्तन होने की जो प्रक्रिया होती है इसे कहा जाता है दोस्तों शैल चक्र। ठीक है ना। दोस्तों हमें यह बात पता है, यह बात खबर है कि द्रवित मैग्मा ठंडा होकर ठोस आग्नेय शैल बन जाता है, है ना। और दोस्तों ये आग्नेय शैल छोटे-छोटे टुकड़ों में टूट जाता है और फिर एक स्थान से दूसरे स्थान पर स्थानांतरित होकर के अवसादी शैल का जो है निर्माण करता है। यह अभी हमने पढ़ा, ठीक है ना। दोस्तों ताप और दाब इनके कारण ये आग्नेय और अवसादी कायांतरित शैल में बदल जाते हैं, ठीक है ना। अब हम देख रहे हैं कि कैसे आग्नेय शैल जो है अवसादी शैल में बदला और उसके बाद में यही अवसादी शैल काय में बदल गया, कायांतरित शैल में बदल गया। ठीक है दोस्तों, ताप अधिक होने की वजह से और दाब अधिक होने की वजह से जो कायांतरित शैल होता है ना, यह पिघल कर फिर से द्रवित मैग्मा में बन जाता है, बदल जाता है और यह द्रवित मैग्मा फिर से ठंडा होकर आग्नेय शैल में बदल जाता है। तो आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से एक द्रवित मैग्मा ठंडा होकर के आग्नेय शैल में बदला, फिर आग्नेय शैल अवसादी शैल में बदला, फिर अवसादी शैल कायांतरित शैल में बदला और पुनः वह कायांतरित शैल पिघल करके मैग्मा में बदल जाता है। इसे एक चित्र के माध्यम से भी दिखाया गया है और वह है ये चित्र, ठीक है ना। शैल चक्र को प्रदर्शित करते हुए इस चित्र को आप देखिए कैसे मैग्मा बन गया है आग्नेय शैल में, आग्नेय शैल अवसाद तलछट में बदल गया, फिर इससे बन गया अवसादी शैल, फिर इससे बन गया कायांतरित शैल और वापस से पुनः हो गया ये मैग्मा के रूप में परिवर्तित। ठीक है, मुझे उम्मीद है दोस्तों कि आपको ये बात समझ में पूरी तरह से 100% आ गई होगी। अब हम बढ़ते हैं आगे। दोस्तों शैल जो है वह विभिन्न खनिजों से बनी होती है। दोस्तों खनिज प्राकृतिक रूप में पाए जाने वाले पदार्थ होते हैं जिनका निश्चित भौतिक गुणधर्म होता है और निश्चित रासायनिक मिश्रण होता है। दोस्तों खनिज जो है वह मानव जाति के लिए यानी हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, है ना। दोस्तों कुछ का उपयोग हम ईंधन की तरह करते हैं, जैसे कोयला, प्राकृतिक गैस, पेट्रोलियम, है ना। और इनका उपयोग उद्योगों, औषधि और उर्वरक में भी होता है, जैसे कि लोहा हो गया, एल्यूमिनियम हो गया, सोना हो गया, यूरेनियम हो गया आदि। ठीक है ना। मुझे उम्मीद है ये पैराग्राफ भी आपको समझ में आया होगा। दोस्तों अब जब हमने इस अध्याय को पढ़ लिया है, जो कि बहुत ही छोटा था, बड़ी आसानी से पढ़ लिया है, तो हम ये देखते हैं कि क्या इस अध्याय को पढ़ने के बाद में इसके जो कुछ अभ्यास प्रश्न दिए हुए हैं हम उनके उत्तर ठीक ढंग से दे पाते हैं या नहीं। चलिए अभी जांच कर लेते हैं, इसमें कौन सी बड़ी बात है। सबसे पहला प्रश्न देखिए लिखा हुआ है, पृथ्वी की तीन परत क्या-क्या हैं। आप भी वही सोच रहे हैं ना जो मैं सोच रहा हूँ। फटाफट आपके जहन में नाम आ गया होगा कि भैया पृथ्वी की तीन परतें होती हैं, भूपर्पटी, मेंटल और क्रोड। बिल्कुल सही है ना। चलिए, तो ये तो हमने प्रश्न का उत्तर दे दिया। इसके बाद अगला प्रश्न हमसे ये पूछा जा रहा है कि शैल क्या है, है ना, दूसरा प्रश्न। तो भैया शैल क्या है? अभी हमने देखा कि पृथ्वी की जो परपटी है दोस्तों, उसे बनाने वाले जो खनिज पदार्थ के कोई भी प्राकृतिक पिंड हैं उन्हें शैल कहा जाता है, है ना। यानी शैल प्राकृतिक पिंड है जो कि खनिज पदार्थ से मिलकर के बने हुए हैं और क्या बना रहे हैं, पृथ्वी की परपटी। शैल दोस्तों अलग-अलग रंग और आकार के भी होते हैं, ये हमने जाना। फिर अगला प्रश्न हमसे पूछा गया है कि तीन प्रकार की शैलों के नाम बताइए। अब भैया तीन प्रकार की शैलों के नाम तो हम बड़ी सरलता से बता सकते हैं, पूरे अध्याय में हमने यही तो पढ़ा है, आग्नेय शैल, अवसादी शैल और कायांतरित शैल, है ना। इसके बाद अगला प्रश्न पूछा गया है कि बहिर्भेदी एवं अंतर्भेदी शैल का निर्माण कैसे होता है, इस बारे में बताइए। तो भाई ये तो सबसे सरल प्रश्न हो गया इस अध्याय का, क्योंकि हम जानते हैं कि दोस्तों जो द्रवित लावा होता है वह जब पृथ्वी के अंदर से निकलता है और निकलने के बाद पृथ्वी की सतह पर आ जाता है तो वह बहुत ही तीव्रता के साथ, तेजी के साथ ठंडा होने लगता है और ठंडा होकर के वह बदल जाता है ठोस में, और पर्पटी के इस प्रकार से बने शैल को बहिर्भेदी आग्नेय शैल शैल कहते हैं, है ना। मुझे उम्मीद है आपको ये समझ में आ गया होगा। इसके बाद में अंतर्भेदी आग्नेय शैल की बात करेंगे तो द्रवित मैग्मा कभी-कभी भूपर्पटी तक आने से पहले ही हो जाता है भैया ठंडा, और इस प्रकार से बने हुए शैल को अंतर्भेदी आग्नेय शैल कहते हैं। इसके बाद आ रहा है अगला प्रश्न जो है शैल चक्र से आप क्या समझते हैं। तो भैया हम बता देते हैं कि जब कोई एक प्रकार का शैल दूसरे प्रकार के शैल में परिवर्तित होता है तो परिवर्तन होने की यह जो प्रक्रिया है जो निरंतर चलती रहती है, सतत चलती रहती है, इसे कहा जाता है शैल चक्र, है ना। दोस्तों द्रवित मैग्मा पृथ्वी की सतह पर ठंडा होने के बाद ठोस आग्नेय शैल में बदल जाता है। ये आग्नेय शैल किसी बाहरी या आंतरिक बल द्वारा टुकड़ों में टूटकर एक स्थान से एक जगह से दूसरी जगह पर पहुंचकर, स्थान पर पहुंचकर अवसाद में बदल जाते हैं और यहाँ पर निर्माण होता है अवसादी शैल का। और यही अवसादी शैल दोस्तों एक निश्चित ताप और दाब के कारण कायांतरित शैल में बदल जाते हैं और फिर चूंकि अधिक गर्मी और अधिक ताप और अधिक दबाव होता है, इसके कारण कायांतरित शैल पिघल करके फिर से द्रवित मैग्मा में बदल जाते हैं। दोस्तों इस चक्रीय परिवर्तन को ही शैल चक्र कहा जाता है। मुझे उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। फिर पूछा जा रहा है कि शैल के क्या उपयोग है। तो भैया शैल के उपयोगों की अगर हम बात करें तो हम जानते हैं कि घर बनाने में, सड़क बनाने में, इमारतें बनाने के लिए, खेलों में हमने पिट्ठू के बारे में जाना, चिबिड्डी के बारे में जाना, गिट्टी के बारे में जाना, इन सब में इनका उपयोग किया जाता है, है ना। फिर हमसे पूछा जा रहा है कि बताइए कायांतरित शैल क्या है। तो भैया कायांतरित शैल के बारे में तो हम ये कह सकते हैं कि उच्च ताप एवं दबाव के कारण आग्नेय और अवसादी शैल में परिवर्तन होता है और इसी परिवर्तन के कारण परिणाम से कायांतरित शैल में यह परिवर्तित हो जाते हैं, जैसे कि चिकनी मिट्टी का स्लेट परिवर्तित होता है। ठीक है ना, मुझे उम्मीद है ये भी आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अब बात कर लेते हैं कुछ सही विकल्पों की, है ना। थोड़ा केबीसी खेल लें। द्रवित मैग्मा से बने हुए शैल के बारे में सबसे पहले पूछा जा रहा है, है ना। तो ऑप्शन है भैया तीन, पहला है आग्नेय, फिर है अवसादी और फिर है कायांतरित। तो दोस्तों आप भी जानते हैं कि द्रवित मैग्मा से जो शैल बनते हैं वो होते हैं हमारे आग्नेय शैल, है ना। इसके बाद में हमसे पूछा जा रहा है कि बताइए पृथ्वी की सबसे भीतरी परत कौन सी है, क्या वो पर्पटी है, क्या वो क्रोड है या क्या वो है मेंटल। तो मैं आपको बता दूं कि भैया वो होती है क्रोड। हमने चित्र में सबसे शुरुआत में ही अध्याय की देख लिया था, है ना। इसके बाद में हमसे पूछा जा रहा है कि बताइए सोना, पेट्रोलियम एवं कोयला किसके उदाहरण हैं, शैल के, खनिज के या जीवाश्म के। तो आप बहुत अच्छे से जानते हैं कि सर ये तो खनिज के उदाहरण हैं, है ना। इसके बाद में अगला प्रश्न हमसे पूछा जा रहा है जो है घ नंबर पे कि शैल जिसमें जीवाश्म होते हैं, शैल जिसमें जीवाश्म होते हैं वो क्या कहलाते हैं, अवसादी शैल, कायांतरित शैल या आग्नेय शैल। तो दोस्तों वो कहलाते हैं अवसादी शैल, हमने पढ़ा है इस अध्याय में, ठीक है। फिर हमसे पूछा जा रहा है कि पृथ्वी की सबसे पतली परत कौन सी है, क्या वो पर्पटी है, क्या वो मेंटल है या वो क्रोड है। तो हमने बताया था अध्याय की शुरुआत में कि पर्पटी जो है वह एक प्रतिशत, मेंटल चौरासी प्रतिशत और क्रोड क्रोड जो है वह पंद्रह प्रतिशत है। तो इसका सही उत्तर है पर्पटी, जो कि सबसे पतली परत है, है ना। इसके बाद में भैया है यहाँ पर सही जोड़ी, है ना, सही जोड़ी बनाने के लिए कहा जा रहा है। यह अभी बहुत ही सरल काम है। चलिए अभी फटाफट एक मिनट में भी आपको बता देता हूँ, एक मिनट से कम समय में। सबसे पहले पूछा जा रहा है क्रोड के बारे में, तो चलिए पढ़ते हैं। क्रोड क्या पृथ्वी की सतह है? बिल्कुल नहीं। सड़क एवं इमारत बनाने के लिए उपयोग होती है? बिल्कुल नहीं। सिलिका एवं एल्यूमिनिया से बनती है? नहीं। इसका एक निश्चित रासायनिक मिश्रण होता है? आ, नहीं। सबसे भीतरी परत, बिल्कुल आगे बढ़ने की ज़रूरत नहीं है, क्रोड जो है सबसे भीतरी परत है। तो हम यह कह सकते हैं दोस्तों कि पहले का क का जो उत्तर है वह है फिफ्थ वाला। तो हम एक काम करते हैं, इसके आगे लिख देते हैं क, ठीक है ना। बिल्कुल अक्षर इतने अच्छे खूबसूरत नहीं है, लेकिन आपको समझ में आ गए होंगे। चलिए इसके बाद है खनिज, है ना। तो खनिज क्या है भैया? खनिज अभी हमने पढ़ा, इसका एक निश्चित रासायनिक मिश्रण होता है, तो ख लिख देते हैं खनिज का। इसके बाद में है शैल।
तो भैया शैल का जो है हमने यह भी पढ़ा था, अभी कौन से नंबर पे पढ़ा था, हाँ दूसरे नंबर पे देखिए लिखा हुआ है सड़क एवं इमारत बनाने के लिए इनका उपयोग किया जाता है, है ना। तो यहाँ पे लिख देते हैं ग, ठीक है। फिर है चिकनी मिट्टी, है ना, घ। तो इसके बारे में अभी हमने नहीं पढ़ा, आगे पढ़ लेते हैं। आ, स्लेट में बदलता, बिल्कुल चिकनी मिट्टी स्लेट में बदल जाती है, ठीक है ना। तो यहाँ आ जाएगा घ। इसके बाद में आ, फिर भी कुछ बचा है क्या, सीएल, है ना। सीएल किसे कहा जाता है, तो आप जानते हैं कि ये सिलिका और एल्यूमिनिया से बनता है, है ना। तो ये यहाँ पे आ जाएगा तीसरे नंबर पे, हम यहाँ पे लिख देते हैं च, ठीक है। मुझे उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे इस सही जोड़ी के बारे में। चलिए और भी कुछ है क्या? अच्छा, ये तीन चीज़ें और दी हुई हैं, कारण बताइए। चलिए इनको भी देख लेते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है हम पृथ्वी के केंद्र तक नहीं जा सकते हैं। भैया बिल्कुल नहीं जा सकते हैं, कारण भी सुन लीजिएगा। जो पृथ्वी का केंद्र है ना, उस तक पहुँचने के लिए हमें समुद्र की सतह पर हमने पढ़ा था कि 6000 किलोमीटर तक खोदना पड़ेगा। और दोस्तों हर 32 मीटर की खुदाई के बाद में एक सेंटीग्रेड ताप बढ़ता चले जाता है। और पृथ्वी का केंद्र जो कि आंतरिक क्रोड है वह तक पहुँचते पहुँचते तापमान 6000 डिग्री सेल्सियस हो जाएगा, जो कि हमारे सहने की क्षमता से बहुत ज़्यादा, बहुत अधिक है। और दोस्तों इसीलिए हम यह कह सकते हैं कि हम जैसे व्यक्ति, मनुष्य आदमी पृथ्वी के केंद्र तक नहीं जा सकते। बड़ा सरल सा कारण था, है ना। इसके बाद में लिखा हुआ है अवसादी शैल अवसाद से बनती है। अब इसके बारे का कारण, इसके बारे में कारण बता देते हैं। तो दोस्तों हम कह सकते हैं कि जो शैल होते हैं वह बाह्य बल, है ना, यानी उन शैलों की बात कर रहे हैं जो बाह्य बल, है ना, लुढ़क करके एक दूसरे से टकरा करके, है ना, या फिर आंतरिक बल की बात कर लेते हैं जैसे कि उनका चटकना, तो इनके प्रभाव से छोटे-छोटे टुकड़ों में यह जो है टूट जाते हैं और छोटे कण यहाँ पर निर्मित हो जाते हैं, बन जाते हैं। और इसे क्या कहते हैं? सब जानते हैं कि इसे अवसाद कहते हैं। और दोस्तों ये अवसाद हवा जल के द्वारा एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंच करके इकट्ठे एकत्रित जमा हो जाते हैं और ये अवसाद दोस्तों बन जाते हैं, दबकर कठोर शैल की परत बनाते हैं, जिसे अवसादी शैल कहा जाता है, ठीक है ना। तो ये कारण भी आपको समझ में आ गया होगा। इसके बाद में लिखा हुआ है चूना पत्थर संगमरमर में बदलता है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो अवसादी शैल होते हैं जिनके बारे में हमने पढ़ा है इस अध्याय में, ऊंचे ताप और ऊंचे दाब के कारण, दबाव के कारण कायांतरित शैलों में बदल जाते हैं। और चूना पत्थर भी एक अवसाद शैल है जो कि उच्च तापमान और उच्च दाब के प्रभाव के कारण प्रभाव में आकर के संगमरमर में बदल जाता है।
दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि यह पूरा का पूरा संपूर्ण अध्याय आपको बड़ी सरलता सुंदरता के साथ में समझ में आ गया होगा, है ना। और आपसे भैया ये अपेक्षित है कि अगर आपको यह समझ में आ गया है तो इस अध्याय की वीडियो की जो लिंक है उसे आप शेयर करेंगे, साझा करेंगे अपने दोस्तों, साथियों, सहपाठियों, मित्रों, परिजनों, साथियों के साथ में, ताकि वो लोग भी इस अध्याय को देख पाएँ, समझ पाएँ जानकारी को। और भैया जल्दी मिलेंगे अगले वीडियो में अगले अध्याय के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार।